मद्यप्रदेश के छदरपुर जिले में बक्सवाहा जंगल को मारने का काम बहुत जल्द चालू हो जाएगा और यहां पे दो लाख से उपर पेड टाटे जाएंगे और इन पेडों की कटाई अब की बार इसलिए नहीं हो रही कि हमें सडके चाहिए या हमें इंफ्रस्रक्चर चाहिए हमें बिजली चाहिए नहीं यह कटाई किसी बेहद ही गैर जरूरी चीज के लिए हो रही है अब वहां के स्थानिये लोग और पशु पक्षी जो इस जंगल पे निर्भर हैं हम उनकी बात छोड़ भी ने तो आईए बात करते हैं कि आप पे और मेरे पे इसका डारेक्ट क्या प्रभाव पड़ता है जंगलों के कटने से सिरफ जंगली जानवर ही नहीं बहुत से नए वाइरस भी हमारे बीच में आ गए हैं जैसे येलो फीवर, हेंगे, चिकन गुनिया और जीका और जीका का तो नाम भी जीका फॉरेस पे है जो उसका उद्गम स्थल है आज हवा को धुआ हो जाने से, नदियों को नाला हो जाने से, अगर कोई रोक रहा है तो वो ये बचे-खुचे जंगल ही तो है जिस रफतार से पेड़ हमारे देश में कट रहे हैं ना, एक दिन यही पेड़ म्यूजियम में पाए जाएंगे और टिकेट दे के देखने पड़ेंगे आदमी को तो छोड़िये, आद तो भवानशी राम को भी बनवास जाना पड़े तो वो भी जंगल के लिए तरस जाएंगे और ये सब जानते समझते बक्सवाहा जंगल की कटाई क्यूं हो रही है, क्यूंकि इनको वहाँ पे हीरों के लिए खुदाई कर दिये अब बड़ी कंपनी वालों ने बारी-बारी बोल-बोल के कि हीरा है सदा के लिए, हीरा तो कई लोगों के लिए कीमती बना दिया पर जंगल तो बिना अद्वर्डिस्मेंट के सदा से हर किसी के लिए कीमती है तो यही समय है हम सबको अपनी अवाज बुलंद करने का इस वीडियो को इतना शेर करिए कि ये मीडिया तक पहुंचे देखिए ना जैसिका लाल हत्या कारण में पब्लिक प्रेशर के चलते जैसिका को न्याय मिला तो अगर हम भी इस वीडियो को शेर करेंगे तो शायद हम भी बक्सवाहा जंगल को अन्याय से बचा पाएंगा